हम नरेंद्र मोदी से नहीं डरते हैं, समझ गए बात? कर लें जो करना है, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। जो हमारा काम है, Rahul ji, जी, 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 बोलने दीजिए।
Rahul ji, so what's what's the
जी, जी। ठीक है, जो मेरा काम है देश की रक्षा करना, लोकतंत्र की रक्षा करना, देश में जो हार्मनी है उसको मेंटेन करना, वो मैं करता रहूंगा।
जनता की आवाज बनी Congress, महंगाई और बेरोजगारी पर घिरी मोदी सरकार। जब बैरिकेड से कूदी Priyanka Gandhi, जब सड़कों पर घसीटे गए Congress सांसद, Congress से डर गई मोदी सरकार। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस रिपोर्ट में विस्तार से चर्चा करेंगे जनता की आवाज बनी Congress की, कैसे Rahul Gandhi ने मोदी सरकार को दी चुनौती, प्रियंका और Rahul Gandhi के एक्शन से कैसे बीजेपी में मची खलबली, Congress ने तेज की महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ लड़ाई। आज Congress ने मनाया काला दिवस, काले लिबास में नजर आई पूरी Congress पार्टी। बढ़ती महंगाई और बेरोजगारी आज देश के दो बड़े मुद्दे हैं और जिस पर मोदी सरकार बुरी तरह से घिर गई है। विपक्ष सरकार पर हमलावर है और सरकार को नींद से जगाने के लिए Congress सड़कों पर है। सरकार ना तो विपक्ष को खुलकर अपनी बात रखने दे रही है और ना ही विपक्ष के सवालों का जवाब दे रही है। लेकिन Congress अब रुकने के मूड में नहीं है और इसलिए आज फिर Congress सड़कों पर है। देश में महंगाई अपने चरम पर है तो बेरोजगारी नए नए रिकॉर्ड बना रही है। Congress लगातार जनता की आवाज उठा रही है और सरकार का घेराव कर रही है। Congress की तरफ से सरकार के खिलाफ खुले इस मोर्चे का नेतृत्व Rahul Gandhi कर रहे हैं। Rahul Gandhi के नेतृत्व में जहां एक तरफ Congress ने आज महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ सड़कों पर प्रदर्शन किया, वहीं दूसरी तरफ आज Rahul Gandhi ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर महंगाई और बेरोजगारी जैसे तमाम मुद्दों पर सरकार को घेरा। Rahul Gandhi ने कहा,
महंगाई का मुद्दा उठाने का काम करूंगा, बेरोजगारी का मुद्दा उठाने का काम करूंगा और मेरे ऊपर और आक्रमण होंगे, यह सच्चाई है। और, और जो धमकाता है वो डरता है। किससे डरते हैं? जो आज हिंदुस्तान की हालत है उससे डरते हैं। जो उन्होंने वायदे किए थे, जो उन्होंने पूरे नहीं किए, उससे डरते हैं। महंगाई से डरते हैं, बेरोजगारी से डरते हैं, जनता की जो शक्ति है उससे डरते हैं। क्यों डरते हैं? क्योंकि झूठ बोलते हैं। 24 घंटा ये लोग झूठ बोलते
राहुल ने सरकार को घेरते हुए ईडी की कार्रवाई को लेकर भी मोदी सरकार पर निशाना साधा। वहीं आज Congress देश भर में महंगाई के खिलाफ प्रदर्शन कर रही है और पीएम हाउस का घेराव करने का ऐलान किया। इस बीच Rahul Gandhi को हिरासत में ले लिया गया। हिरासत में लेने के बाद Rahul Gandhi ने पीएम मोदी पर निशाना साधा। राहुल ने ट्वीट करते हुए लिखा, इस तानाशाह सरकार को डर लग रहा है भारत की हालत से, कमर तोड़ महंगाई और ऐतिहासिक बेरोजगारी से, अपनी नीतियों से लाई बर्बादी से। जो सच्चाई से डरता है वो ही आवाज उठाने वालों को धमकाता है। Rahul Gandhi को हिरासत में लेने के बाद Congress महासचिव Priyanka Gandhi ने सड़कों पर उतरकर Congress का नेतृत्व किया और मोर्चा संभाला। प्रदर्शन करते हुए प्रियंका की वो तस्वीरें सुर्खियों में आ गईं जब वो Delhi Police की बैरिकेड से कूदी। उनकी ये तस्वीरें Social Media पर देखते ही देखते वायरल हो गईं। चलिए आपको भी वो तस्वीरें दिखाते हैं।
प्रियंका का यह अंदाज आज Congress में नई जान फूंक गया। इसको लेकर Congress ने एक के बाद एक कई ट्वीट किए। Congress ने अपने ट्विटर हैंडल पर लिखा, ये संघर्ष सड़क का है, इस संघर्ष में समझौता मंजूर नहीं। Priyanka Gandhi जी का यह संदेश हर Congress जन का संदेश है। महँगाई पर हल्ला बोल। तानाशाह कहां तुम रुक पाओगे जनता की आवाज उठाने से, जनता के लिए तानाशाही हुकूमत से भिड़ जाने से। ये नारी शक्ति है, तानाशाही हुकूमत की चूलों को भी हिला सकती है। महँगाई पर हल्ला बोल। महँगाई बेरोजगारी के खिलाफ आज Congress सड़क से संसद तक प्रदर्शन कर रही है। Congress कार्यकर्ता सरकार के खिलाफ सड़क पर हल्ला बोल कर रहे हैं। देश की मुख्य विपक्षी पार्टी हर वो मुद्दा उठा रही है जो आम जनता से जुड़ा है। महँगाई बेरोजगारी के खिलाफ आज Congress सड़क से संसद तक प्रदर्शन कर रही है। Congress कार्यकर्ता सरकार के खिलाफ सड़क पर हल्ला बोल कर रहे हैं। देश की मुख्य विपक्षी पार्टी हर वो मुद्दा उठा रही है जो आम जनता से जुड़ा है। हालाँकि Congress सरकार पर लगातार हमलावर है, लेकिन आज Congress का जो अंदाज है वो बीजेपी के लिए खतरे की घंटी है।
सारे एमपीज हैं राज्यसभा और लोकसभा के, मगर यहाँ पे हमें अलाउ नहीं किया, नहीं किया जा रहा। हम महंगाई के मुद्दे पे, बेरोजगारी के मुद्दे पे हम यहाँ खड़े हैं।
ये आपको जाने क्यों नहीं दे रहे हैं?
ये आप उनसे पूछिए।
वो तो बोलते हैं कि आप
लोकतंत्र की हत्या हो रही है।
वो तो बोल रहे हैं एक सौ चौवालीस लगी इसलिए आप लोग यहाँ पर नहीं खड़े हो सकते।
हम हैं यहाँ पे, मतलब हम एमपीज हैं।
आज एक बार फिर Congress कार्यकर्ता सड़कों पर हैं। मोदी सरकार के खिलाफ नारेबाजी हो रही है, जनता से जुड़े मुद्दों को उठाया जा रहा है और Congress का यह अंदाज बता रहा है कि अब कुछ बड़ा होने वाला है, यानी बीजेपी का बुरा टाइम अब शुरू होने वाला है। सड़कों पर, Social Media पर और संसद में तो Congress लंबे समय से अपनी आवाज उठा रही है और सरकार को जगाने की कोशिश कर रही है, लेकिन जिस तरह से आज Congress सांसद काले लिबास में संसद के अंदर पहुँचे और सरकार के खिलाफ अपना विरोध जताया, वो इस बात का संकेत है कि अब Congress सरकार के दबाव में चुप नहीं रहेगी। 18 जुलाई से संसद का मानसून सत्र चल रहा है और Congress शुरुआत से महँगाई, बेरोजगारी, जीएसटी जैसे तमाम मुद्दों पर सरकार से चर्चा की मांग कर रही थी और सरकार लगातार भाग रही थी। Congress जिस तरह से अपनी मांग पर अड़ रही है, उसने सरकार को झुकने के लिए मजबूर कर दिया और सरकार को चर्चा के लिए राजी होना पड़ा और विपक्ष के आगे सरकार के झुकने की ये शुरुआत थी। आज Rahul Gandhi, sonia gandhi समेत Congress के तमाम सांसद जिस तरह से काले लिबास में नजर आए, वो इशारा है कि अब Congress खुलकर बिना किसी डर और परवाह के मुकाबले के लिए तैयार है। राहुल के इन तेवरों ने Congress में नई जान फूंक दी है और वो आज सड़कों पर नजर आया। Rahul Gandhi के इस अंदाज में बीजेपी में बेचैनी बढ़ गई है और उन्हें Delhi Police ने हिरासत में ले लिया, यानी एक बार फिर उनकी आवाज को दबाने की कोशिश की जा रही है। आज दिल्ली के चप्पे चप्पे पर पुलिस का पहरा है और सैकड़ों कांग्रेसियों को हिरासत में लिया गया है।
देश की सियासत इस वक्त नई करवट ले रही है। देश महंगाई और बेरोजगारी की आग में झुलस रहा है, लेकिन सत्ता पर काबिज बीजेपी मानती है कि देश में महंगाई नहीं है। Congress जनता से जुड़े मुद्दे उठाती है तो उसके नेताओं पर ईडी का शिकंजा कसने लगता है, लेकिन Rahul Gandhi ने ईडी और मोदी सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। Congress नेता Rahul Gandhi और पीएम मोदी अब आमने सामने हैं। Congress और बीजेपी के बीच अब सीधा रण छिड़ चुका है। Rahul Gandhi किसी भी कीमत पर मोदी सरकार के खिलाफ हथियार डालने को तैयार नहीं है। राहुल ने आज फिर पीएम और बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाए। राहुल ने मोदी सरकार पर विपक्ष को संस्थाओं के जरिए बर्बाद करने का आरोप लगाया है। Congress महंगाई और बेरोजगारी के खिलाफ आज देश भर में विरोध प्रदर्शन कर रही है। उन्होंने कहा कि लोकतंत्र में विपक्ष संस्थाओं के माध्यम से ही लड़ता है और आज उन्हें बर्बाद किया जा रहा है। ये सभी संस्थान फिलहाल सरकार को समर्थन दे रहे हैं। इसकी वजह यह है कि सरकार ने यहां अपने लोगों को बिठा दिया है। Rahul Gandhi ने अब एक मशाल रोशन कर दी है। अब इस मशाल को जनता किस तरह आगे बढ़कर थामती है, ये बड़ा सवाल है। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए db live. नमस्कार।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।